इंडिया की टीम ही है जो पाकिस्तान से नहीं खेल बेस्ट फिर बॉलिंग है पाकिस्तान की यह राइट टाइम में इनका डिलिवर करने है पिछ की वज़ा से किसी को फेवर नहीं मिलेगी हर प्लेर चाहता है कि बड़ गाप कहले बाबर आजम वन मैन आर्मी शो हो तानी से ह इंडिया की टीम है जो पाकिस्तान से नहीं खेलती है और आपको याद होगा 97-98 से इसलिए नहीं खेलती थी कि पाकिस्तानी टीम बहुत अच्छी है तो इंडिया की टीम अक्सर मैचारती थी तो अब सिच्वेशन बदल गई है अब हम 2023 में खड़े हुए है हमारी सोच वह ही है हमें अपनी सोच के बतलना चाहिए तीम बड़ी चोटी कोई नहीं होती है और पाकिस्तान की टीम बहुत अच्छी है इसको आप यह नहीं कहसे हैं के पाकिस्तान की टीम बहुत वीक है पूरे वर्ल्ड में देखें हैं टीमें अब इंगलंड और अस्ट्रेलिया के इन चीजों से निकल के हमें मैचिस खेलने चाहिए हमें सीरिस खेलनी चाहिए तो पता चल जाएगा कोंसे टीम अच्छी है बैस्ट बॉलिंग है पाकिसान की और मैं समयता हूं जितना जितनी वेनिस आगी हुई है और यह राइट टाइम है पाकिसानी बॉलर्स का ऐसे हमन करता है मुश्किल से सटेमें में परफार्म करता है तो पाकिसानं टीम को भी ऐसे ही फिरम माइंड से जाना पड़ का हर चीज को भूल जाना चाहिए और हर चीज को खतम कर देना चाहिए सिर्फ फोकॉस होना चाहिए कि हमने मुश्कल वकत में पाकसान टीम को कैसे मैच इताना है इस पे फोकॉस होना है बहुत सिंपल बात है यह देखें वर्ल्ड कॉप जहां भी होता है वहां पे पिचिज की होती है पिचिज भी मटी भी चेंज होती है ग्रॉंड की भी कंडिशन बड़ी अच्छी हो जाती है आप आपने देखा वेस्टनीज में अगर आप 25 साल पीछे चले जाए तो वेस्टनीज में बिलकुल ऐसे लाता है आम सी ग्रॉंड है जब वर्ल्ड कॉप हुआ दोज़ तो बोलर की अबिलिटी टेस्ट हूं तो वर्लकॉप का मतलब हुग है कि बोलर टेस्ट हों बैस्मेन टेस्ट हों तो पूछ की तरफ से कोई स्पॉर्ड नी होनी चाहिए वर्ल्ड कॉप तक जो प्रेशर होता है यह बड़ा डिफरंट होता है एक फीलिंग्ग बड़ी वो प्रेशर हैंडल की वज़ा से उपर नहीं आ सकती न्यूजिलन्ड आती है पर वह एक सेपर आके अपनी वह रुक जाती है वहां वह समी फैनल में हो यह फाइनल में हो तो यह चार टीम में जो है ना काफी इनमें अच्छा नजर आ रहा पेर भी अच्छे नजर आ रहा रह हम एक चाहिए कि वह उड्र प्रफॉर्म करें कि जैसे वन साइडिड मैंच वह लेकर चलें वन्मेन आर्मिश्योह हो हर मेर्श जित्वानिंकोशी करें हर मेरे में अरे इन्तेन्ट ऑग करने पाकिसान में ने किसे इस्ता है अगर पतंद लेइ झाल झाल